हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो B.Ed की प्रैक्टिकल फाइल से रिलेटेड है। B.Ed के सिलेबस में जो प्रैक्टिकल फाइल्स है उनमें जो ईपीसी फर्स्ट प्रैक्टिकल है वो है reading and reflecting on text. कुछ स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि ये ईपीसी क्या होता है। तो जो ईपीसी की फुल फॉर्म होती है वो होती है एनहांसिंग प्रोफेशनल कैपेसिटीज़। आप B.Ed करके टीचर बनने वाले हो तो एज ए टीचर आप में कुछ प्रोफेशनल कैपेसिटीज़ होनी चाहिए, जो आप में प्रोफेशनल योग्यताएं होनी चाहिए, उन योग्यताओं को बढ़ाना ही B.Ed में प्रैक्टिकल फाइल बनाने का उद्देश्य होता है। जो ये प्रैक्टिकल फाइल है reading and reflecting on text, इस प्रैक्टिकल फाइल को बनवाने का उद्देश्य भी यही होता है कि इससे स्टूडेंट्स को समझ आ जाएगा कि जो टेक्स्ट होते हैं उनको कैसे रीड किया जाता है। जो टेक्स्ट होते हैं वो डिफरेंट टाइप के होते हैं, जैसे कि कोई पोएम हो गई, कोई ड्रामा हो गया, कोई जो न्यूज़पेपर होते हैं उनमें आर्टिकल हो गए, कोई नॉवल हो गया। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टेक्स्ट होते हैं, तो उनको पढ़ने का जो तरीका होता है वो भी डिफरेंट होता है। तो जो टेक्स्ट होते हैं उनको कैसे रीड किया जाता है, कैसे रिफ्लेक्ट किया जाता है, ये सब आप इस प्रैक्टिकल फाइल को बनाकर समझ सकते हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपको reading and reflecting on text जो B.Ed की प्रैक्टिकल फाइल है इसमें कौन-कौन से टॉपिक लिखने हैं, ये प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनेगी। चलिए देखते हैं इसमें आपको कौन-कौन से टॉपिक लिखने हैं। तो सबसे पहले आप लिखोगे इसमें लैंग्वेज के बारे में, व्हाट इज़ लैंग्वेज। देन आप लिखोगे parts of language, importance of language. इसके बाद आप लैंग्वेज स्किल्स को डिफाइन करोगे, लैंग्वेज स्किल्स कौन-कौन सी होती है, reading, writing, speaking and listening skills के बारे में लिखोगे। इनमें से जो रीडिंग और राइटिंग स्किल है इसको आपने डिटेल में एक्सप्लेन करना है। नेक्स्ट आपको क्या लिखना है, रीडिंग के बारे में लिखना है कि रीडिंग क्या होती है, रीडिंग स्किल क्या होती है, types of reading, extensive reading, intensive reading, ये सब आपको लिखना है। नेक्स्ट आपको लिखना है वेज ऑफ रीडिंग, कि जो रीडिंग की जाती है इसके कौन-कौन से तरीके होते हैं, प्री रीडिंग, पोस्ट रीडिंग, तो ये सब आपको अपने फाइल में लिखना है। नेक्स्ट आपको लिखना है how to acquire reading skills. Next लिखना है concept and relevance of communicative reader. इसके बाद आपको लिखना है राइटिंग, राइटिंग क्या होती है, राइटिंग स्किल क्या होती है। नेक्स्ट लिखना है concept of reflective writing.
देन आपको लिखना है importance of developing writing skills. Writing के बारे में लिखने के बाद आप लिखोगे टेक्स्ट के बारे में। सबसे पहले लिखोगे what is text, types of text, then लिखोगे टेक्स्ट स्ट्रक्चर क्या होता है, इसके बारे में आपको लिखना है। नेक्स्ट कुछ एक्टिविटीज़ हैं जो कि आपको अपनी फाइल में लिखनी है। सबसे पहले आपको क्या करना है, read a book, a journal article और a chapter and write personal responses and summarise. आपको कोई बुक पढ़ सकते हो, कोई आर्टिकल या फिर कोई चैप्टर पढ़ सकते हो और उसको उसके आपने समरी लिखनी है, उसको शॉर्ट करके लिखना है और उसको पढ़ने के बाद उसके बारे में आपके पर्सनल रिस्पॉन्स क्या है, आपके क्या व्यूज हैं उसके बारे में, ये भी आपको लिखना है। नेक्स्ट आपको प्रिपेयर ए वोकेबलरी बुक। आपको कोई भी फिफ्टी वर्ड्स लेने हैं, जो फिफ्टी वर्ड्स आप लोगे उनमें से आपको टेन वर्ड्स किसी न्यूज़पेपर से लेने हैं, टेन वर्ड्स किसी मैगजीन से लेने हैं और थर्टी वर्ड किसी बुक से लेने हैं। और इन वर्ड्स से आपको क्या है, एक वोकेबलरी बुक तैयार करनी है। आपको इन बुक जो वर्ड्स हैं इनके मीनिंग लिखने हैं और इनके यूज लिखने हैं कि इनका क्या यूज है। आप सेंटेंस बनाकर इनका यूज करके दिखा सकते हैं। तो आपको ये फिफ्टी वर्ड्स है ये अपनी प्रैक्टिकल फाइल में लिखने हैं। नेक्स्ट है writing a book review and critically analyse the content and language of the text. आपको कोई बुक, आपको किसी बुक का रिव्यू करना है। नेक्स्ट आपको करना है read a book and identify the text structure. अब टेक्स्ट स्ट्रक्चर क्या होता है ये आप फाइल में लिखोगे पहले तो आपको समझ आ ही जाएगा। आपको देन आपको क्या करना है कि कोई बुक लेके उसके टेक्स्ट स्ट्रक्चर के बारे में भी बताना है। नेक्स्ट आपको करना है study and reflect on biography of Gandhi ji. आपको गांधी जी की बायोग्राफी पढ़नी है और उस बायोग्राफी के बारे में आपके क्या व्यूज हैं ये अपनी प्रैक्टिकल फाइल में लिखना है। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि ये प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनेगी। यदि अब भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकल फाइल का सैंपल दिखा दूंगी जिससे आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। यदि आपने अभी तक B.Ed की drama and art in education, critical understanding of ICT and understanding the self practical file नहीं बनाई है तो आप उन्हें बना सकते हैं। उनकी वीडियो चैनल पर अपलोड की जा चुकी की जा चुकी है।